तो hello guys, welcome to horrorland. मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसी मूवी जो कि स्पेनिश भाषा में है, लेकिन ये मूवी आपको चिल्स ज़रूर दे देगी। इस मूवी का नाम है THEGRANDMOTHER और आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि मूवी के एंड में क्या होने वाला है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मूवी के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि आप मूवी में कुछ भी मिस नहीं कर सकते हैं। तो इस मूवी की शुरुआत में हम एक बूढ़ी औरत जिसका नाम इस मूवी में पिलर है, वो एक रेस्टोरेंट में बैठकर अपनी घड़ी को देखे जा रही थी। फिर उसकी घड़ी अचानक चलना बंद हो जाती है और वहां से निकलकर अपने घर पर जाती है, जहां पर वो देखती है कि ज़मीन पर एक और बूढ़ी औरत मरी पड़ी है, लेकिन पिलर को उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। फिर वहां पर दूसरे रूम से एक यंग लड़की बिना कपड़ों के बाहर आती है और उसके हाथ में एक छोटा सा टॉय भी था। अब पिलर इस यंग लड़की को ऊपर से नीचे तक देखती है और वो उसे गले लगाती है और ये सीन यहीं पर कट होता है। अब अगले सीन में हम कुछ लड़कियों को उनके अंडरगारमेंट में देखते हैं। ये लड़कियां सभी के सभी मॉडल थी और अपना ऑडिशन दे रही थी। इनमें से एक लड़की सुजाना भी थी जो किसी मैगजीन या एडवर्टाइजमेंट के लिए सिलेक्ट हो गई थी। जल्दी सुजाना के अलग-अलग ब्रांड्स के लिए शूट होते हैं और सुजाना पेरिस की एक नामी मॉडल बन जाती है। फिर सुजाना एक पार्टी में जाती है जहां पर सुजाना की फ्रेंड एलवीरा उसे एक दूसरी मॉडल जोई से मिलाती है। फिर सुजाना उसकी फ्रेंड एलवीरा से रिक्वेस्ट करती है कि वो उसकी मीटिंग एक बड़े फोटोग्राफर से करवाए। अब पार्टी के बाद में सुजाना की फ्रेंड एलवीरा उसे उस फोटोग्राफर से मिलवाती है। वो फोटोग्राफर सुजाना को ड्रग के लिए ऑफर करता है और उसे अगले दिन अपने स्टूडियो में बुलाता है। तभी सुजाना के फ़ोन पर एक कॉल आता है और उसे पता चलता है कि उसकी GRANDMOTHER का एक्सीडेंट हो गया है और हॉस्पिटल में है। सुजाना की GRANDMOTHER का सुजाना के अलावा और कोई नहीं था और वो अकेली थी। वो स्पेन में रहा करती थी जबकि सुजाना पेरिस में थी। सुजाना अपने ग्रैंड माँ को नाना बोलती थी और फिर उसे अपने बचपन की बातें याद आती है जिसमें उसकी नाना अपनी फ्रेंड के साथ में बिना कपड़ों के डांस कर रही थी। अचानक सुजाना की नींद खुलती है और यहाँ पर सुजाना फ्लाइट से स्पेन अपनी नाना के पास में जा रही थी। सुजाना फिर हॉस्पिटल पहुंचती है जहाँ पर उसे डॉक्टर से पता चलता है कि उसकी नाना को ब्रेन हेमरेज हो गया है। उसकी नाना तो ठीक है, लेकिन अब वो बड़ी मुश्किल से चल पाएगी और ना ही वो किसी को पहचान भी पाएगी। सुजाना की नाना यानी कि उसकी ग्रैंड माँ वो थी जो कि मूवी की स्टार्टिंग में दिखाई गई थी। सुजाना के माता पिता भी एक्सीडेंट में मारे गए थे, तो सुजाना के पास अपनी नाना के साथ रहने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था। अब डॉक्टर सुजाना को एक ओल्ड केयर होम का नाम भी सजेस्ट करते हैं, लेकिन सुजाना खुद अपने नाना की देखभाल करना चाहती थी। सुजाना फिर अपने नाना को उनके घर पर लेकर आती है जहाँ पर वो अपनी नाना की जवानी की फोटो देखती है। ये घर वही था जहाँ पर सुजाना बचपन में रहा करती थी और उसके बचपन की यादें ताज़ा हो जाती है।
जब सुजाना बाथरूम में जाती है तो देखती है कि वहां पर मिरर नहीं लगा हुआ है और फिर सुजाना जब बाहर कचरा फेंकने आती है तो वो खुद का फोटो बोर्ड पर लगा हुआ देखती है और उसे देखकर बहुत ही खुश होती है। सुजाना फिर मार्केट से एक छोटा सा मिरर लेकर आती है और फिर उसे बाथरूम में लटका देती है। फिर सुजाना को अलवीरा का कॉल आता है, जहां पर वो उसे अपने GRANDMOTHER की कंडीशन के बारे में बताती है। वो ये भी बताती है कि उसके ग्रैंडमा और उसका बर्थडे सेम डेट पर आता है और उसकी नाना दोनों के बर्थडे के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी। सुजैना अपने फ्रेंड अलमीरा से माफ़ी भी मांगती है कि वो उस फोटोग्राफर से मिलने नहीं जा पाई, जिस पर अलवीरा उसे कह देती है कि उसने दूसरी मॉडल जोई को वहां पर भेज दिया था, जिससे कि सुजाना खुश नहीं थी। अब सुजाना अपनी नाना को खाना खिला रही थी कि तभी उसके नाना के गले में खाना अटक जाता है और फिर सुजाना उनके गले से अटका हुआ खाना निकालती है। सुजाना फिर अपने नाना को उनके रूम में सुला देती है और खुद बाथरूम में अपना फेस वॉश करने के लिए जाती है। तभी उसे उसके नाना की आवाज़ आती है और दौड़कर उनके कमरे में जाती है। वो देखती है कि उसकी नाना जोर जोर से चिल्ला रही थी और उन्होंने बेड पर ही टॉयलेट कर दी थी। सुजाना फिर उनको साफ करने के लिए आधी रात में बाथरूम में लेकर आती है। वो पहले तो उन्हें नहलाती है, जिसके बाद में वो उन्हें फिर से सुला देती है। अब सुजाना जब रात को फोन चला रही थी तो वो जोई के इंस्टाग्राम को स्टॉक कर रही थी, जिसके बाद में वो सो जाती है। जब सुजाना नींद में थी तो उसे ऐसा लगता है कि कोई उसके कमरे में आया है और ये और कोई नहीं बल्कि नाना थी, जिसने कपड़े नहीं पहने हुए थे। वो पहले सुजाना का चादर खींचती है और फिर उसके लोअर को धीरे से नीचे खसकाकर उसके मुंह के अंदर उंगली डालती है, लेकिन असल में ये सुजाना का एक बुरा सपना था। फिर अगली मॉर्निंग जब सुजाना अपनी नाना को खाना खिला रही थी तो बिना वजह जोर जोर से हंसे जा रही थी, जिससे कि सुजाना बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई थी। फिर सुजाना देखती है कि पूरे घर की घड़ियों में आठ बजने में पाँच मिनट की देर थी और इस समय पर सारी घड़ियां बंद हो गई थी। ऐसा एक दो नहीं बल्कि पूरे घर की घड़ियों के साथ में हुआ था। अब सुजाना जब नहा रही थी तो उसके घर के डोरबेल बजती है, लेकिन जब सुजाना नहाकर बाहर आती है तो देखती है कि एक खूबसूरत सी लड़की उसकी नाना के पास में बैठी हुई है। वो अपना नाम इवा बताती है और कहती है कि वो उसके नाना की फ्रेंड है और वो अक्सर यहाँ पर उसके नाना से मिलने के लिए आती है और उसके पास में इस घर की एक्स्ट्रा चाबियाँ भी थी। सुजाना ये देखकर हैरान थी कि उसे इस घर की हर चीज़ पता है। फिर इवा उसे कहती है कि उसके भी ग्रैंडमा की तीन महीने पहले डेथ हो गई है। अब इवा सुजाना से पूछती है कि वो आगे क्या करने वाली है, तो सुजाना जवाब देती है कि वो किसी नर्स को ढूंढेगी क्योंकि उसे अपनी जॉब के लिए वापस पेरिस जाना पड़ेगा। जिस पर इवा कहती है कि क्या वो अपने बर्थडे पर भी वापस नहीं आएगी क्योंकि उसके नाना उसका बर्थडे बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करना चाहती थी। और इस चीज़ को आप अपने माइंड में ज़रूर रखना क्योंकि पूरा खेल यहीं पर टिका हुआ है। सुजाना फिर किसी नर्स को अपनी नाना की देखभाल के लिए ढूंढ रही थी और उसे कल मिलने के लिए बुला रही थी। फिर अब रात को सुजाना अपनी नाना को डायपर पहना देती है और सोने से पहले वो एलवीरा को टेक्स्ट करके बोलती है कि वो जल्दी सब कुछ ठीक करके वापस आ जाएगी। सुजाना को फिर कुछ आवाज़ आती है और जब वो बाहर देखने के लिए जाती है तो उसकी नाना दरवाज़ा खोल के खड़ी होती है और वो किसी से बातें कर रही थी। सुजाना जब वहाँ पर जाकर देखती है तो बाहर कोई नहीं था। फिर सुजाना जब पलटती है तो उसकी नाना अब गायब हो चुकी थी और एक ही पल में उसके सामने वो खड़ी हो गई थी। फिर अचानक से दरवाज़ा बंद होता है और अब नाना वहाँ पर कहीं नहीं थी। सुजाना जब नाना के रूम में जाती है तो देखते हैं कि नाना तो सो रही है। तो उसके साथ में जो अभी अभी हुआ, क्या वो सच था या एक सपना, उसे समझ नहीं आ रहा था। सुजाना देखती है कि रूम की खिड़की खुली हुई है और उसकी नाना उधर ही देख रही थी। तो सुजाना खिड़की लगाकर वहाँ से चली आती है, लेकिन जैसे ही वो रूम से बाहर जाती है तो उसे रूम से फिर से खिड़की खुलने की आवाज़ आती है। सुजाना जब वापस रूम के अंदर आती है तो देखते हैं कि उसके नाना को कुछ हो गया है और वो अजीब तरीके से हिल रही थी। सुजाना नाना का ब्लैंकेट हटा देती है। वो देखती है कि उसके नाना का पेट पूरी तरीके से फूल रहा था और उनकी जुबान बाहर आ रही थी और ये देखकर सुजाना बहुत ही ज़्यादा डर गई थी। वो तुरंत इमरजेंसी नंबर पर कॉल करती है, लेकिन तब तक उसकी नाना नॉर्मल होकर वापस से सो गई थी। सुजाना फिर नॉर्मल होती है और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर अभी अभी उसके साथ में ये क्या हुआ है। फिर सुजाना इतने ज़्यादा डर गई थी कि वो वापस अपने कमरे में नहीं जाना चाहती थी, तो इसीलिए वो सोफे पर बैठकर टीवी देखने लगती है। लेकिन उसे अभी भी ऐसा लग रहा था कि कोई उसके पीछे है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग सुजाना जब बर्तन धो रही थी तो उसे एक गाना सुनाई देता है, जिससे उसे याद आता है कि उसकी एक बचपन की डायरी हुआ करती थी। सुजाना उस डायरी को ढूंढती है और उसकी डायरी में उसके बचपन की मेमोरीज थी, जिसमें उसने अपने बचपन की सारी बातें भी लिखी थी। असल में सुजाना के पेरेंट उसकी बहुत ही कम एज में मर चुके थे और वो हमेशा अपने नाना के पास में रहती थी। वो अपने बर्थडे की मेमोरी को याद कर रही थी। अब क्योंकि उसके जन्मदिन पर उसके नाना का भी बर्थडे होता है तो उसके नाना की फ्रेंड जूलिया भी वहाँ पर आई हुई थी। जूलिया की भी एक ग्रैंड डॉटर थी जिसका नाम इवा था, जिससे कि सुजाना पहले मिल चुकी थी। फिर सुजाना को उसके नाना एक ड्रिंक पिलाती है जिससे कि वो होश खो बैठती है। फिर उसके बाद में नाना सुजाना के बाल काटकर उसे खा लेती है। ऐसा होने के बाद में सुजाना को रोज रात में अजीबोगरीब सपने आते हैं और ये सारी बातें फिर से याद करने के बाद में सुजाना फिर से डर गई थी। वो नाना को खाना खिलाते टाइम उसे पूछ रही थी कि वो बचपन में उनसे क्यों डरा करती थी, लेकिन नाना को उसकी बातें कहाँ सुनाई दे रही थी। सुजाना को एक फोटो भी मिलता है जिसमें उसके नाना इवा के साथ में बैठी हुई थी। अब सुजाना घर के बाहर कचरा फेंकने के लिए जाती है, लेकिन जब वो वापस आती है तो वहाँ पर उसके नाना नहीं थी। वो परेशान हो जाती है और उसके नाना को वो सभी दूर ढूँढने के लिए निकल जाती है, लेकिन उसे कहीं नहीं मिलती है। फिर थक हार कर वो शाम को जब अपने घर पर आती है तो देखती है कि नाना घर में ही एक चेयर पर बैठी हुई थी। सुजाना फिर नाना को खाना खिलाती है, लेकिन उसकी नाना फिर से पागलों की तरह हंसे जा रही थी। सुजाना जब अपने रूम में जाती है तो सोते टाइम उसके ऊपर एक लाइट पड़ती है। जब वो उसे चेक करने के लिए जाती है तो वो अपने हाथ को देखती है जो कि एक बूढ़े इंसान जैसे हो रहे थे।
उसका चेहरा भी बूढ़ा हो गया था और उसके दांत भी निकल रहे थे और सुजाना की मौत हो जाती है। फिर वहां पर वो इवा को कमरे के अंदर आता हुआ देखती है, लेकिन सुजाना की जैसी नींद खुलती है तो देखती है कि वो अपने नाना के रूम में है और सुजाना को अब यहाँ पर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। उसकी नर्स वहाँ पर जल्दी आने वाली थी और नर्स से मिलने के बाद में सुजाना वापस पेरिस जाने वाली थी। नर्स फिर वहाँ पर उसे मिलने के लिए आती है और वो उसे कल से आने का बोलकर चली जाती है। सुजाना बहुत ही ज़्यादा खुश थी कि उसके नाना का ध्यान रखने के लिए कोई उसे मिल गया है और वापस अपने काम पर पेरिस जा रही है। वो जैसे ही नाना के रूम में आती है तो देखती है कि नाना अपने हाथों से कुछ अजीब अजीब चीज़ें कर रही थी और कुछ मंत्र भी बोल रही थी। वो अपने हाथ का एक इशारा करती है और इतने में बाहर से एक आवाज़ आती है। सुजाना जब खिड़की से देखती है तो शॉक्ड हो जाती है क्योंकि जो अभी अभी नर्स वहां पर आई हुई थी उसका एक्सीडेंट हो चुका था और वो मर चुकी थी और ये सब कहीं ना कहीं नाना नहीं किया था। सुजाना अब बहुत ही ज़्यादा डर गई थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि आखिर वो क्या करे। वो अपने घर नहीं जाती है और एक रेस्टोरेंट में जाकर खूब रोती है। फिर सुजाना जब रात को घर वापस आती है तो देखती है कि उसकी नाना खिड़की से उसे ही देख रही थी। सुजाना अब फैसला करती है कि वो अपनी नाना को लेकर एक ओल्ड एज होम में छोड़ देगी। वो उन्हें लेकर उस ओल्ड एज होम में जाती है और अब से नाना यहीं पर रहने वाली थी। हमें देखकर ऐसा लग रहा था कि नाना सुजाना के इस डिसीजन से बहुत ही ज़्यादा दुखी थी। सुजाना फिर नाना को इस ओल्ड एज होम छोड़कर वापस अपने घर चली आती है। फिर घर आकर सुजाना अपना खाना बना रही थी और अपनी फ्रेंड अलवीरा को वॉइस मैसेज करके बोलती है कि आज की फ्लाइट से वो वापस से पेरिस आ रही है। फिर सुजाना पैन में जैसे ही अंडा फोड़कर डालती है तो उस अंडे से बहुत सारे कीड़े निकलते हैं और सुजाना न्यूज़ पर सुनती है कि एक नर्सिंग होम में आग लग गई है और वहाँ पर कोई भी जिंदा नहीं बचा है और ये नर्सिंग होम वही था जहाँ पर सुजाना अपने नाना को छोड़कर आई थी। सुजाना को लग रहा था कि कहीं उसके नाना भी उस आग में मर तो नहीं गई, तो इसलिए सुजाना वहाँ पर फोन लगाकर पूछती है। तभी हम नाना को उसके घर में चेयर पर बैठा हुआ देखते हैं और सुजाना उन्हें देखकर डर जाती है। वो समझ नहीं पाती है कि वो क्या करे। सुजाना ये गलती कर देती है कि वो अभी भी घर छोड़कर नहीं जाती है। फिर वो अपने नाना को खाना खिलाती है और अचानक नाना को फिर से खाना अटक जाता है, लेकिन इस बार सुजाना उन्हें नहीं बचाती है। वो नाना को मरने देती है और कुछ देर के बाद में वो देखती है कि नाना अब मर चुकी है। अब रात के बारह भी बज गए थे और आज सुजाना और नाना दोनों का बर्थडे था। फिर सुजाना इमरजेंसी नंबर पर कॉल करके बताती है कि उसकी नाना मर चुकी है, लेकिन सुजाना जब उसकी नाना का फोटो उठाकर देखती है तो जिस फोटो में उसकी नाना और इवा का फोटो था उस फोटो में अब इवा और वो है। फिर अचानक पूरे घर की लाइट चली जाती है और बस एक कैंडल ही जलती रहती है। सुजाना उसे बुझाने की बहुत कोशिश करती है लेकिन वो कैंडल नहीं बुझती है। वो वहाँ पर एक बॉक्स को भी देखती है जिसमें सुजाना के बचपन की फोटो थी।
और उसे देखकर सुजाना डर जाती है। अब अचानक से वहाँ का मिरर टूट जाता है और उसमें से उसे नाना दिखाई देती है। सुजाना वहाँ से भागने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अचानक उसकी पूरी बॉडी जकड़ जाती है और ऐसा लगता है कि मानो कि कोई उसे पकड़कर उसे तोड़ मरोड़ रहा हो। सुजाना कुछ भी नहीं कर पा रही थी और वो बहुत ही ज़्यादा बेबस हो गई थी। उसे फिर नाना आती हुई दिखाई देती है, जो कि अपने हाथों से किसी प्रकार का जादू कर रही थी। फिर वो सुजाना के सर पर आकर खड़ी हो जाती है और नाना के मुंह से उनकी सोल निकलती है और वो सुजाना की बॉडी में चली जाती है। थोड़ी देर के बाद में हम देखते हैं कि वहाँ पर सुजाना धीरे धीरे उठती है। उसके कान में आकर बोलती है कि सुजाना की बॉडी नाना की है और नाना की बॉडी सुजाना की। सुजाना भी नेकेड होकर उस पेंटिंग के सामने खड़ी होती है और अब उस पेंटिंग पर नाना की जगह सुजाना की पेंटिंग लगी हुई थी। वहाँ पर एवा भी आती है, जो कि सुजाना की बॉडी को बड़ी गौर से देखती है। वो उसकी पूरी बॉडी को टच करती है और नाना यानी कि सुजाना अब मर चुकी थी। और इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, आखिर मूवी के एंड में आपको समझ में आ ही गया होगा कि इस मूवी में क्या हुआ। तो असल में पिलर और उनकी फ्रेंड जूलिया दोनों लेस्बियंस थी। वे दोनों एक दूसरे से प्यार करती थी। दोनों ही ब्लैक मैजिक भी जानती थी और उन्होंने हमेशा साथ रहने के लिए एक ऐसी टेक्निक अपनाई जो कि बहुत ही ज़्यादा इनह्यूमन थी। दोनों ने ब्लैक मैजिक से अपनी अपनी सोल को अपनी ग्रैंड डॉटर के अंदर ट्रांसफर कर दिया। जूलिया ने एवा को और पिलर ने सुजाना को। मूवी में कहीं नहीं बताया गया है कि सुजाना सच में पिलर की ग्रैंड डॉटर थी और ऐसा हो भी सकता है कि पिलर ने सुजाना को इसी ब्लैक मैजिक प्रैक्टिस करने के लिए एडॉप्ट किया हो, क्योंकि दोनों का बर्थडे सेम डेट पर आता हो और शायद इसी से ब्लैक मैजिक किया जाता हो। तो आपको क्या लगता है नीचे comment करके ज़रूर बताना। और अगर आपको इस मूवी को देखना है तो मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर इस मूवी को डाल दूंगा, आप वहां पर जाकर इस मूवी को देख सकते हैं। तो अब मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में।